Hello India, welcome to Indian AI production. दोस्तों, आप डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हो या आप डेटा साइंटिस्ट हो, Machine Learning इंजीनियर बनना चाहते हो या आप Machine Learning इंजीनियर हो, या आप artificial intelligence, computer vision, natural language processing या पाइथन डेवलपर, इस फील्ड में आप काम कर रहे होंगे और आपको अप टू डेट रहना है और आपको एकदम एक्सपर्ट बनाना है, या आप इस फील्ड में एंट्री भी करना चाहते हो, तो आपको एक वेबसाइट का नाम पता होना जरूरी है और उस वेबसाइट को किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं वो भी आपको पता होना जरूरी है। और मैं आपको ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वीकली, वीकली आप क्या करो, उस वेबसाइट के ऊपर जाओ और थोड़ा आप इधर-उधर टहल लो। ये आपको करना बहुत जरूरी है। आप आगे ग्रो करना चाहते हो या आप स्टार्ट भी करना चाहते हो आपका career in the field of data science and machine learning, तो उस, तो उस वेबसाइट का नाम है पेपर्स, Papers with code. इस नाम से आपको समझ में आता है कि यहां पर भाई कुछ पेपर्स है विथ code के साथ, कुछ पेपर्स है विथ code के साथ। अब ये पेपर कौन से होंगे? आपके न्यूज़पेपर? बिल्कुल नहीं। क्या आपके ये रफ पेपर होंगे? बिल्कुल नहीं। या ये ब्लू पेपर होंगे? बिल्कुल नहीं। तो यहां पर आपको जो पेपर्स मिलेंगे वो रिसर्च पेपर मिलेंगे। कौन से पेपर मिलेंगे? Research paper. और ये रिसर्च पेपर में क्या होगा? ये रिसर्च पेपर के साथ आपको code भी दिया जाएगा। अब ये code किसका होगा? जैसे कि आप Machine Learning या Deep Learning का कोई एल्गोरिदम है, जिससे कोई क्लासिफिकेशन एल्गोरिदम है, जैसे कुत्ते और गो, जैसे कुत्ते और इंसान को क्लासिफाई करने वाला कोई एल्गोरिदम है, राइट। उस एल्गोरिदम को किसी ने डिजाइन किया, कोई साइंटिस्ट ने डिजाइन किया है, तो वो पेपर पब्लिश करता है कि भाई मैंने किस तरीके से एल्गोरिदम बनाया है और ये किस तरीके से एक्यूरेसी दे रहा है। तो उसी के साथ कोई ऐसे महान साइंटिस्ट रहते हैं जो अपना वर्क ओपन सोर्स कर लेते हैं, तो वो क्या करते हैं, जो भी उसने code क्रिएट किया होगा कुत्तों और इंसान को डिफाइन करने के लिए, क्लासिफाई करने के लिए, तो वो सारा का सारा code आपको दे देता है। तो वो code कहां पर मिलेगा, उसकी भी Link उस पेपर में ही, उस पेपर में ही दी जाती है। तो वैसे पेपर आपको Papers with code इस वेबसाइट के ऊपर मिलेंगे। और इसी के साथ आपको मैं आगे बताऊंगा वो किस तरीके से आपको अच्छे खासे फीचर्स यहाँ पर मिलेंगे, जिसका इस्तेमाल करके आप आपके फील्ड में अच्छी खासी पोजीशन और रुतबा प्राप्त कर सकते हो। जैसे आप इस वेबसाइट के ऊपर आते हो तो आपको इस तरीके से कुछ इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पर आपको इस तरीके से पेपर और code, पेपर और code, ये ऐसे आपको बटन्स मिलेंगे और यहाँ पर आपको कुछ पेपर्स मिलेंगे और यहाँ पर आपको उस Link मिलेंगी। और इसी के साथ यहाँ पर आप देखोगे ये उस, उस code का Link यहाँ पर मिलता है, गिटहब के ऊपर है। उसके बाद ये कौन से लैंग्वेज का इस्तेमाल करके या कौन से फ्रेमवर्क का इस्तेमाल करके ये जो पेपर में जो भी code है वो यहाँ पर बता दिया जाएगा। और उसके बाद ये कब लॉन्च हुआ है, यहाँ पर आप देखें तो 9 अगस्त का ये पेपर लॉन्च हो चुका है, राइट। तो यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन मिलेंगी और ये पेपर किसके लिए बनाया है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिटेक्शन इसके ऊपर ये पेपर बनाया है। स्टाइल ट्रांसफर, तो ये टेक्नोलॉजी का मतलब कुछ एल्गोरिदम्स का या फील्ड का यहाँ पर आपको टैग मिल जाएगा, राइट। उसके बाद यहाँ पर स्टार मिलेंगे तो कितने लोगों ने उसको स्टार दिए हैं, ये आपको यहाँ पर मिल जाएंगी इंफॉर्मेशन। उसके बाद ये स्टार्स आर्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे इंफॉर्मेशन। पेपर कहाँ से आपको लेना है यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन मिलेंगी। कोड कहाँ से उसको आपको मिलेगा यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन मिलेंगी, राइट। तो यहाँ पर आपको बता, जैसे आप ज़्यादा स्टार रहेंगे तो ये पेपर आपको कंसिडर करना है कि वो बेस्ट पेपर है, राइट। ये पर आप देख सकते हो RuFormer enhance transformer with with rotary position embedding, तो यहाँ पर आपको 2689 यहाँ पर आपको स्टार मिल चुके हैं। ये 20 अप्रैल 2021 को ये लॉन्च हुआ था, राइट। तो ये जो लैंग्वेज है ये जैक्स लैंग्वेज है, राइट। इस लैंग्वेज में ये पेपर को रिट, इस पेपर में जो भी कुछ एल्गोरिथम होगा, जो भी कुछ बताया होगा वो रिटर्न किया है जैक्स प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, राइट। तो आप इस तरीके से इंफॉर्मेशन ले सकते हो। तो यहाँ पर जो फर्स्ट आपको जो पेज में मिलेगा वो ट्रेंडिंग मिलेगा, ट्रेंडिंग रिसर्च, टॉप जो पेपर टॉप में है पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी के ऊपर, पर्टिकुलर एल्गोरिथम के ऊपर, तो वो आपको पेपर यहाँ पर मिलेंगे। आपको हॉटेस्ट पेपर चाहिए तो यहाँ पर हॉट इस बटन के ऊपर क्लिक करो तो आपको हॉटेस्ट पेपर मिल जाएंगे। इसका मतलब ये होगा कि लेटेस्ट पेपर अभी कौन सा लॉन्च हो चुका है हमारे जो फील्ड है Data Science, Machine Learning या इस फील्ड में, राइट। उसके बाद न्यूज़, आपके कुछ न्यूज़ चाहिए तो आप इस न्यूज़ के ऊपर क्लिक करो तो जो भी लेटेस्ट न्यूज़ होंगी, राइट, तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। मतलब जो लेटेस्ट पेपर होंगे जो न्यूज़ में आ चुके होंगे वो पेपर आपको मिल जाएंगे। उसके बाद ग्रेटेस्ट, जो ग्रेटेस्ट पेपर रहेंगे, जो ग्रेटेस्ट पेपर रहेंगे जिसको मैक्सिमम लोगों ने फॉलो किया है, जिसको मैक्सिमम लोगों ने फॉलो किया है, जिसको अच्छा खासा रिव्यू मिला है, वो ग्रेटेस्ट पेपर आपको मिलेंगे। तो अभी यहाँ पर आपको जो ग्रेटेस्ट पेपर है वो है टेंसर फ्लो, जो 17 अप्रैल 2017 को ये पब्लिश हुआ था। ये पेपर जो टेंसर फ्लो लाइब्रेरी जो फ्रेमवर्क है पाइथन का, इसके ऊपर ये बताया गया है। तो यहाँ पर आपको देख रहे हो one lakh fifty eight thousand two hundred seventy five लोगों ने इसको यहाँ पर स्टार मिल चुके हैं। उसके बाद है मॉडल्स, ये जो टेंसर फ्लो का ही है। उसके बाद है पाइटॉर्च, जो 8 जून 2021 को यहाँ पर 50,000 लोगों ने इसको क्या किया है, मतलब 50,000 स्टार्स मिल चुके हैं। उसके बाद है ट्रांसफॉर्मर, यहाँ पर आप देख सकते हो 49,910। उसके बाद आपको अलग अलग यहाँ पर पेपर्स मिलेंगे जिसको अच्छी खासी रेटिंग दी गई है। तो ये ग्रेटेस्ट पेपर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इन पेपर को, तो इन पेपर के ऊपर जाकर आप पढ़ सकते हो। अब हम बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट चीज है जिसके ऊपर आपको पता होना चाहिए, डेटा सेट। जैसे कि आपको कोई डेटा सेट चाहे कोई प्रोजेक्ट आप क्रिएट कर रहे होंगे तो आपको क्या करना है, डेटा सेट के ऊपर क्लिक करके आपको मल्टीपल डेटाज मिलेंगे। जैसे सीफार डेटा सेट है, इमेजनेट है, एमनिस्ट है, कोको डेटा सेट है, जो Microsoft common object in context, right. तो यहाँ पर आपको data, data set, popular data set मिलेंगे, किटी डेटा सेट है जो, जो सेल्फ ड्राइविंग कार के ऊपर कोई काम करता है ना, तो ये डेटा सेट को फॉलो करता है, राइट। तो यहाँ पर आपको हंड्रेड ऑफ मल्टीपल मतलब थाउजेंड्स ऑफ डेटा सेट आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आपको जो स्क्रॉल डाउन करना है और आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आपको डेटा ले लेना है और आपको उसको फिल्टर करना है। तो जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर बताना चाहूंगा कितने डेटा सेट अवेलेबल है, four thousand five hundred thirty thirty eight machine learning data set available है। उसी के साथ आपको इमेज डेटा सेट चाहिए तो यहाँ पर आपको इमेज डेटा सेट मिलेगा 1443।
टेक्स्ट डेटा सेट है, वीडियो डेटा सेट है, ऑडियो डेटा सेट है, right, question answering data set है, सिमेंटिक सेगमेंटेशन डेटा सेट है, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन डेटा सेट है। तो आपको जो डेटा सेट चाहिए भाई आपको यहाँ पर आपका डेटा सेट मिल जाएगा आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। जस्ट स्क्रॉल डाउन करते चलना है, करते चलना है, करते चलना है, तो आपको डेटा सेट आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से मिल जाएगा। ओके, तो ये आपको डेटा सेट मिल चुका है। उसके बाद अब हम नेक्स्ट बात करते हैं browse browse state of the art algorithm, ये इंपॉर्टेंट चीज है। तो इसके ऊपर आप क्लिक करो तो इस पेज के ऊपर आप आ जाओगे। इस पेज के ऊपर आने के बाद आपको कुछ यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिलेंगी कि भाई हमारे पास 5223 बेंचमार्क्स है, यहाँ पर ये टास्क है, यहाँ पर ये पेपर विथ कोड है, 52,132 पेपर यहाँ पर अवेलेबल है विथ कोड, विथ कोड, ये बहुत बड़ी चीज है, राइट। तो यहाँ पर आपको आना है और उसके बाद आप कंप्यूटर विजन इस फील्ड में काम करेंगे तो ये पोर्शन आपको इंपॉर्टेंट है। आप नेचुरल लैंग्वेज फील्ड में काम करेंगे तो आपको ये पोर्शन इंपॉर्टेंट है। आप मेडिकल फील्ड में काम कर रहे हो, हो सकता है ये कंप्यूटर विजन या नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, तो ये पोर्शन आपको इंपॉर्टेंट है। या आप कोई मेथोडोलॉजी इस्तेमाल कर रहे होंगे तो ये फोल्ड, ये फीचर आपको मतलब ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है मिसलेनियस, उसके बाद है ग्राफ्स, उसके बाद है टाइम सीरीज डेटा, इसके ऊपर आप काम करते हो तो ये पोर्शन इंपॉर्टेंट है। आप स्पीच के ऊपर काम करेंगे, कर रहे होंगे वॉइस के ऊपर, तो ये पोर्शन इंपॉर्टेंट है। प्लेइंग गेम, आप गेम के ऊपर कुछ काम करते हो तो ये पोर्शन इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर कोड है, एडवर्सरियल है, राइट। उसके बाद है रोबोट्स के ऊपर आप कुछ प्रोजेक्ट कर रहे होंगे, रिसर्च करेंगे तो ये पोर्शन इंपॉर्टेंट है। ऑडियो के ऊपर ये है, नॉलेज बेस, म्यूजिक, रीजनिंग, तो यहाँ पर आपको मल्टीपल आप फील्ड के ऊपर आप काम करोगे तो ये यहाँ पर आपको इतने फील्ड के बारे में आपको पेपर मिलेगा विथ कोड्स, राइट। तो जैसा कि हम बात करते हैं कंप्यूटर विजन इस फील्ड में, तो आप इमेज क्लासिफिकेशन जैसे कुत्ते और गधे को क्लासीफाई करना है, कुत्ते और घोड़ों को क्लासीफाई करना है, तो ये प्रोजेक्ट आपने सुना होगा। बेसिकली जो पॉपुलर प्रोजेक्ट है वो है कुत्ता और बिल्ली, राइट। तो ऐसे प्रोजेक्ट है, उसके ऊपर आप काम करेंगे। Image segmentation, semantic segmentation, object detection, image generation, denoising, और इसके अलावा भी ढेर सारे टास्क है जो one hundred sorry one thousand one hundred seven task है, उसके ऊपर आपको देखना है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, तो आपको मल्टीपल टास्क मिल जाएंगे। तो जो भी आपके दिमाग में आप सोच रहे होंगे ना, तो सारे के सारे टास्क यहाँ पर मिलेंगे, उसके प्रोजेक्ट मिलेंगे, राइट। तो यहाँ पर आप देखो, आप three D face detection video है, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट जो भी आपकी टेक्निक्स है उसके यहाँ पर आपको पेपर मिल जाएंगे विथ कोड, राइट। तो आप स्क्रॉल डाउन करो तो आप जितना स्क्रॉल डाउन करेंगे उतने यहाँ पर आपको अलग अलग चीज़ें के ऊपर क्या मिलेंगे, आपको प्रोजेक्ट मिल जाएंगे, मतलब पेपर विथ कोड। तो अभी हम बात करते हैं इमेज क्लासिफिकेशन के ऊपर। तो हम इमेज क्लासिफिकेशन के ऊपर क्लिक करते हैं। तो इमेज क्लासिफिकेशन के ऊपर आप क्लिक करते हो तो आपको इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा, जहां पर बता दिया जाएगा भाई इमेज क्लासिफिकेशन किस उसके कितने पेपर अवेलेबल है विथ कोड, बेंचमार्किंग 69 बेंचमार्किंग है, और डेटा सेट कितना है इमेज का, 128 डेटा सेट, राइट। अब इमेज क्लासिफिकेशन क्या है इसके बारे में यहाँ पर बता दिया है। नेक्स्ट हमारी जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है बेंचमार्किंग।
अब ये बेंच मार्किंग क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप, जैसे कि आप एक रेसिंग कार बना रहे हो, रेसिंग कार बना रहे हो, तो रेसिंग कार बना रहे हो तो आप बोलोगे कि भाई हमारी कार 40 किलोमीटर प्रति आवर से चलती है, हमारी कार 50 किलोमीटर 60 किलोमीटर प्रति आवर से चलती है। तो आपने कार बनाई और आपने दौड़ा दिया कोई एक्स वाई जेड जगह पे, जैसे आपने हैदराबाद लोकेशन पे दौड़ा दिया आपकी कार, और आप बोल रहे हो कि भाई मेरी कार 40 किलोमीटर प्रति आवर से दौड़ती है। किसी दूसरे कंपनी ने कार बनाया, वो बोल रही है बेंगलोर के रास्ते पे दौड़ाएँगे और बोलेंगे हमारी कार 60 आर किलोमीटर से चढ़ती है। तो यहाँ पर आप देखते हो जो रोड होगा वो रोड अच्छा होगा, खराब होगा, सीमेंट का होगा या डांबर का मतलब बिटुमिन रोड होगा, उसमें गड्ढे होंगे, क्या होगा, हमें ये पता नहीं है। तो एक स्टैंडर्ड रहता है, एक स्टैंडर्ड रहता है कि भाई कोई भी कंपनी अपनी कार बनाए हमें फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपकी कार को दौड़ाने के लिए हैदराबाद, पुणे, बेंगलोर, मुंबई कोई भी लोकेशन का एक एक बेसिक लोकेशन डिफाइन की जाती है। जैसे मान लो कि दिल्ली है, दिल्ली में एक लोकेशन है एक्स वाई जेड, उस लोकेशन पे 50 किलोमीटर का रास्ता है। तो जब भी आप आपकी कार बनाओगे तो उस 50 किलोमीटर का जो रास्ता है उसमें आप दौड़ाओ और उसके ऊपर दौड़ाने के बाद हमें बताओ कि आपकी कार एक घंटे में कितने स्पीड पे दौड़ी थी। और उसके बाद सिंपल लैंग्वेज में हम बात करेंगे तो किलोमीटर पर आवर उसका कितना था वो हमें बताओ। तो जब भी आप कार लेने जाओगे तो आप क्या करोगे कि भाई दिल्ली में जो एक्स वाई जेड रास्ता है, वो जो 50 किलोमीटर का रास्ता है उसके ऊपर आपकी कार की स्पीड क्या थी। मान लो टाटा की जो कार थी उसकी स्पीड 40 थी, महिंद्रा की थी 50 थी और उसके बाद टेस्ला की थी वो थी 100 किलोमीटर प्रति आवर उस रोड पे। तो आपको हाईएस्ट स्पीड वाली कार चाहिए तो आप बोलेंगे भाई मैं टेस्ला लूँगा क्योंकि टेस्ला की कार 100 किलोमीटर प्रति आवर की रफ्तार से चलती है। तो जब भी आप आपकी कार लेना चाहोगे तो आप क्या करोगे, जो स्टैंडर्ड था, जो दिल्ली के रोड पे कार चली थी टेस्ला की, जो 100 किलोमीटर प्रति आवर की रफ्तार से दौड़ रही थी, तो आप क्या करोगे वही कार लोगे क्योंकि आपको फास्टेस्ट कार चाहिए, आपको फास्ट कार चाहिए, राइट। तो वही स्टैंडर्ड्स, वही बेंचमार्क क्या होता है हमारे Data science और Machine Learning फील्ड में रहता है। डिपेंड्स ऑन आपका डेटा कौन सा है। जैसे आप नेचुरल लैंग्वेज में रहेंगे तो आपका बेंचमार्क अलग रहेगा और उसमें भी स्पेसिफिक काम जो होगा, टेक्स्ट ट्रांसलेशन, सेंटिमेंट सेगमेंटेशन, तो अलग-अलग टास्क रहेंगे। उसी तरीके से हमारे कंप्यूटर विजन में इमेज क्लासिफिकेशन के जो टास्क है, जो अभी हमने क्लिक किया था इमेज क्लासिफिकेशन के ऊपर, तो यहाँ पर हमारे पास बेंचमार्क के लिए टोटल 669 बेंचमार्क अवेलेबल है। तो इसका मतलब क्या होगा, जैसे हमारे पास एक डेटा सेट है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट डेटा सेट है, जैसे अभी हम इमेज नेट के ऊपर क्लिक करते हैं, राइट। तो इमेज नेट के ऊपर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंफॉर्मेशन मिलता है। तो इन शॉर्ट आपको बताना चाहूंगा कि इमेज नेट में कुछ बहुत सारा डेटा है। जैसे कि यहाँ पर मैं गूगल में सर्च करूंगा image net, image net data, image net data set, तो यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन मिलेंगी।
कि भाई इमेज नेट डेटा सेट में कंटेन कंटेन कितना, यहाँ पर एक crore forty one lakh ninety seven thousand one hundred twenty two annotated image है अवेलेबल, अनोटेटेड इमेज, राइट। और वो सिंस दस, दो हज़ार दस से वो डेटा अवेलेबल है और उसमें वन थाउजेंड, उसमें टेन थाउजेंड दोस्तों, यहाँ पर आप क्लिक करोगे, वेबसाइट के ऊपर जाओगे और अबाउट उसमें क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको उस डेटा सेट के बारे में जानकारी मिल जाएंगे दोस्तों। आपको डाउनलोड्स में जाओगे तो डाउनलोड्स में आपको मेन इंफॉर्मेशन मिलेंगी कि भाई हमारे पास कितना डेटा सेट अवेलेबल है। जैसे कि यहाँ पर अभी ट्रेनिंग डेटा सेट हमारे पास इतना अवेलेबल है, वैलिडेशन डेटा सेट हमारे पास इतना अवेलेबल है और टेस्ट इमेजेस हमारे पास इतनी अवेलेबल है और हमारे पास ऑब्जेक्ट क्लासेस कितने हैं, तो हमारे पास ऑब्जेक्ट क्लासेस 1000 ऑब्जेक्ट क्लासेस अवेलेबल है जिसको हम क्लासीफाई करेंगे। तो जब भी कोई बंदा अपना एल्गोरिथम बनाएगा इमेज क्लासिफिकेशन में, ऑब्जेक्ट क्लासिफिकेशन में, तो वो क्या करेगा, जो इमेज नेट का डेटा सेट है वो डाउनलोड करेगा और उसके बाद अपना मॉडल ट्रेन करेगा इतने डेटा सेट के ऊपर, इतने इमेजेस के ऊपर, वैलिडेट करेगा और उसके बाद उसको जो एक्यूरेसी मिलेंगी, उसको जो एक्यूरेसी मिलेंगी वो क्या करेगा, वो पेपर में मेंशन करेगा। अब जैसे कि हमारे पास इस डेटा सेट के ऊपर, जैसे कि हमारे पास इमेज नेट डेटा सेट के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ढेर सारे लोगों ने अपने एल्गोरिथम ट्रेन किए हैं। जो जैसे कि यहाँ पर इमेज नेट डेटा सेट 2010 में एक एल्गोरिथम था जो नाम था शिफ्ट प्लस एफ वी एस, ये एल्गोरिथम आया था। उसके बाद दो हज़ार, 2013 में ये एल्गोरिथम आया था अलेक्स नेट, उसके बाद आया था five base five high raise, उसके बाद इंसेप्शन नेट। तो ऐसे एल्गोरिथम आते गए और अभी एट द एंड में 2021 में आप देख सकते हो ढेर सारे एल्गोरिथम्स इंप्लीमेंट हो चुके हैं, ढेर सारे, आप नहीं बोल सकते, आप देखोगे तो हफ्ते में एक आध एल्गोरिथम तो आ ही जाता है जो इमेज क्लासिफिकेशन के ऊपर, ऊपर रहेगा। तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि भाई देखो हमारा एल्गोरिथम हमने ट्रेन किया, टेस्ट किया, तो हमें इतनी एक्यूरेसी मिली ninety percent, ninety point thirty, ninety point thirty five percent, ninety point two percent, ninety percent. तो जो भी एल्गोरिथम, जो भी एल्गोरिथम सबसे बेस्ट एक्यूरेसी देगा उस डेटा सेट के ऊपर तो वो टॉप में रहेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो वी I T G fourteen, इसने 90.45% एक्यूरेसी दी है, तो ये टॉप में आ चुका है। और उसका नंबर ऑफ पैरामीटर कितने हैं, इतने पैरामीटर है। Extra, extra training data set क्या है, हाँ भाई उसने बोला है। उसके बाद पेपर, यहाँ से आप उसको पेपर ले सकते हो, पेपर का नाम है scaling vision, scaling vision transformer, ये पेपर का नाम है। उसके बाद यहाँ पर रिजल्ट आप देख सकते हो। उसके बाद ये कौन से ईयर में पब्लिश किया गया था, तो 2021 में अब ये लेटेस्ट पब्लिश हुआ है। और उसका जो बेस, बेस मॉडल कौन सा है, जो आर्किटेक्चर में, तो यहाँ पर ट्रांसफॉर्मर है, राइट, ट्रांसफॉर्मर। अब ये क्या है तो हम आगे देखेंगे।
राइट। उसके बाद एफिशिएंट नेट है, उसका बेस क्या है, कन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क है या सेल्फ सुपरवाइज लर्निंग है, तो यहाँ पर उसकी टैगिंग आती है। तो देख सकते हो दोस्तों ये अभी लेटेस्ट मॉडल है। तो जब भी आप इमेज क्लासिफिकेशन का आप कोई प्रोजेक्ट है जिसमें कुत्ते, बिल्ली, गधा, घोड़ा कुछ भी होगा जिसको क्लासीफाई करना है, तो उस वक्त आप क्या यूज करते हो, आप सबसे पहले यूज करते थे अलेक्स नेट, इंसेप्शन, इंसेप्शन थी, रेजनेट, उसके बाद पानेट, तो अलग अलग एल्गोरिदम है यहाँ पर आप देख सकते हो। तो अभी आप क्या करोगे, अभी आप क्या करोगे, अभी ये ResNet, FaceNet, Inception, Xception, right, ये एल्गोरिदम यूज नहीं करेंगे क्योंकि ये पुराने हो चुके हैं, उसकी एक्यूरेसी बहुत कम है। तो आज की दुनिया में आप जाओगे तो आप बोलोगे कि भाई मैं V I T G fourteen इस्तेमाल करूंगा या V I T M O E इस्तेमाल करूंगा या मैं मेटा सूडो लेबल का इस्तेमाल करूंगा या मैं एन एफ यानी ये इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि इनकी एक्यूरेसी बहुत तगड़ी है, ये लेटेस्ट एल्गोरिदम है। तो जब भी आप कोई गाड़ी खरीदने जाते हो तो पुराने जमाने की गाड़ी नहीं खरीदते, आप नई गाड़ी खरीदते हो क्योंकि वो आपको अच्छा परफॉर्मेंस, अच्छा लुक, सब कुछ अच्छा अच्छा देती है। तो उसी तरीके से आपको जब भी आप कोई प्रोजेक्ट करने जाओगे तो आपका जो भी प्रोजेक्ट रहेगा नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग इमेज के ऊपर कोई होगा तो आपको क्या करना है, आपको आना है इस जगह पे, इस वेबसाइट पे आना है। उसके बाद bench browse state of the art में जाना है। उसके बाद क्या करना है, आपके फील्ड का कोई भी होगा वो टॉपिक सेलेक्ट करना है। टॉपिक सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर आओगे, राइट। उसके बाद आपको बेंचमार्क का कोई भी डेटा ले लो जो फेमस है, जो ऊपर है वही आप सबसे पहले ले लो, राइट। उसके बाद आपको जो एल्गोरिथम टॉप में मिलेंगे, जो एल्गोरिथम टॉप में मिलेंगे तो एक दो तीन चार कोई भी आप एल्गोरिथम चूज करो, आपके प्रोजेक्ट के लिए बेस्ट है कि नहीं है वो चूज करो। उसके बाद उसको ट्रेन करो, टेस्ट करो, उसके बाद डिप्लॉय करो आपके प्रोजेक्ट में। तो इसीलिए पेपर विथ कोड वेबसाइट को आपको फॉलो करना जरूरी है, राइट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वी आई टी का पेपर आपको चाहिए तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करो। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप इस जगह पे आ जाओगे, इस तरीके का आपको इंटरफेस मिलेगा, सेम इंटरफेस मिलेगा हर एक चीज के लिए, हर एक पेपर के लिए, राइट। तो इसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी जाती है। पेपर होगा तो पेपर के ऊपर यहाँ पर आपको क्लिक करना है, एब्स्ट्रैक्ट है तो एब्स्ट्रैक्ट, कोड होगा तो यहाँ पर कोड के ऊपर इंफॉर्मेशन मिलेंगी। तो जैसे कि यहाँ पर बोल दिया भाई no code implemented yet, submit your code now, तो यहाँ पर अब तक कोड इंप्लीमेंट नहीं हो चुका है बोलते हैं, राइट। और उसके बाद यहाँ पर डेटा सेट कौन सा लिया है इन्होंने, ये आपको दिखाया जाएगा, रिजल्ट फॉर पेपर्स। तो यहाँ पर आप आओगे तो इमेज क्लासिफिकेशन ये टास्क है। अब डेटा सेट देखो, इमेज नेट डेटा सेट के ऊपर एक्यूरेसी इतनी मिली थी, ग्लोबल रैंकिंग उसकी क्या है टॉप में है अभी। उसके बाद ये दूसरा डेटा सेट लिया था उसने, उसके बाद उसने ये दूसरा डेटा सेट लिया था, उसकी रैंकिंग यहाँ पर फोर्थ में है क्योंकि एक्यूरेसी ninety nine, ninety point eighty one percent है। तो हो सकता है इस डेटा सेट के ऊपर कोई और एल्गोरिथम होगा जिसने 90.81% से भी ज़्यादा एक्यूरेसी ली होंगी। तो इसलिए रैंक उसकी क्या है, ग्लोबल रैंक फोर है इस डेटा सेट के ऊपर। तो यहाँ पर आपको जितने भी डेटा सेट के ऊपर ये एल्गोरिथम ट्रेन एंड टेस्ट किया होगा तो उसकी जानकारी यहाँ पर मिल जाएंगी। तो ये जो पेपर था, इस पेपर में जो एल्गोरिथम था one two three four five, five data set के ऊपर इसने ट्रेन एंड टेस्ट किया है, तो उसकी एक्यूरेसी यहाँ पर आ चुकी है, मतलब बता दी गई है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, जब भी आप आपका कोई एल्गोरिथम टॉप में लाना है, बेस्ट एल्गोरिथम बनाना है, तो आपको ये जो वी आई जी फोर्टीन इस एल्गोरिथम को आपको पीछे रखना पड़ेगा, क्योंकि इसकी एक्यूरेसी 90.45%। तो जब भी आप आपका एल्गोरिथम पब्लिश करोगे तो इमेज नेट डेटा सेट के ऊपर 45 नहीं होना चाहिए, 46% एक्यूरेसी होनी चाहिए, तब आपकी ग्लोबल रैंक वन रहेंगे, राइट। तो ये है जानकारी। तो चलो हमें एल्गोरिथम बनाना है नहीं बनाना है ये आपके ऊपर है, बट बनाए हुए एल्गोरिथम को किस तरीके से इस्तेमाल करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, पेपर के ऊपर क्लिक करो। पेपर के ऊपर क्लिक करोगे तो आप आरजी इस वेबसाइट में आपको कोई भी पेपर मिल जाता है, वो कोड के साथ रहे या कोड विदाउट कोड से रहेंगे, राइट। तो इस साइट के ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, आपको बताऊंगा ये साइट किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप पीडीएफ के ऊपर क्लिक करते हो तो आप जो मेन पेपर है उस पेपर के ऊपर आ जाते हो और पेपर वो पढ़ना है क्या करना है ये आप यहाँ पर देख सकते हो। जैसे ये बना बता दिया है कि भाई स्केलिंग विजन ट्रांसफॉर्मर, उसके बाद उसकी टॉप एक्यूरेसी यहाँ पर आप देख सकते हो, टॉप एक्यूरेसी यहाँ पर उसने बता दी है। तो पेपर से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट की जाती है और इस वेबसाइट के ऊपर दी जाती है, राइट। ये अपने आप से नहीं बनाते, जो भी पेपर पब्लिश होता है जो आरजी वेबसाइट के ऊपर दिखता है वहां से वो पेपर डेली देखते रहते हैं और उसके बाद उसको सही तरीके से एक्सट्रैक्ट करके इस वेबसाइट को अपडेट किया जाता है, यस, राइट। तो चलो इसके बारे में आपको पढ़ना है तो आप नीचे आओ, नीचे आओ, नीचे आओ, नीचे आओ, नीचे आओ, तो कोई ना कोई बंदे जो Papers with code इस कंपनी में काम कर रहे हैं तो ये पेपर को पढ़ते रहते हैं और उसकी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करके इस वेबसाइट के ऊपर, पेपर विद वेबसाइट के ऊपर वो पब्लिश करते रहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस वेबसाइट, इस कोड को आपको इस्तेमाल करना है तो आपको पेपर पढ़ना पड़ेगा, राइट, और इसका कोड अवेलेबल होगा। तो आपको बताना चाहूंगा मैक्सिमम तौर पे, मैक्सिमम तौर पे अभी जो लेटेस्ट पेपर आते हैं तो उस लेटेस्ट पेपर में जो भी बंदा कोड अवेलेबल करता है तो वो एब्स्ट्रैक्ट में, देख रहे हो आप एब्स्ट्रैक्ट, इस एब्स्ट्रैक्ट में आपको नीचे यहाँ पर लिंक दी जाती है कि भाई इस पेपर का यहाँ पर कोड अवेलेबल है, राइट। तो इस तरीके से आपने देखा कि भाई Papers with code इस वेबसाइट को किस तरीके से इस्तेमाल करना है। उसी तरीके से आप मशीन ट्रांसलेशन में जाओगे तो आपको सेम बेंचमार्क मिलेंगे, कोड अलग अलग मिलेगा। उस बेंचमार्क के ऊपर आप जाओगे तो आपको सेम प्रोसेस फॉलो करनी है जो मैंने कंप्यूटर विजन इमेज क्लासिफिकेशन के लिए बता दी है, राइट। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ चुका है भाई पेपर विद कोड इस वेबसाइट को किस तरीके से इस्तेमाल करना है। और जब भी आप कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए जाओगे, प्रोजेक्ट बनाने के लिए जाओगे, तो सबसे पहले मैं आपको बोलूंगा आपको यहाँ पर गूगल में नहीं सर्च करना है, बेस्ट एल्गोरिदम Algorithm, algorithm for, for image classification. आपको ऐसा सर्च नहीं करना है, आपको गूगल में अच्छे खासे लिंक नहीं मिलेंगी, तो आपको क्या सर्च करना है, यहाँ पर थोड़ा best algorithm for image classification. तो यहाँ पर आपको जो, ये जो मिलेंगे ना यहाँ पर इंफॉर्मेशन, ये आउटडेटेड रहेंगे, अपडेटेड नहीं रहेंगे। गूगल में एसईओ में जो रैंक है ना, वो रैंक आने के लिए टाइम लगता है। तो आपको सबसे पहले जो हॉटेस्ट एल्गोरिथम आपको देखना है तो आपको Papers with code इस वेबसाइट के ऊपर ही जाना है और हॉटेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। किसके ऊपर? हॉटेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। आपको आलतू फालतू वेबसाइट में लेटेस्ट इंफॉर्मेशन नहीं मिलेंगी, आपको बेस्ट वेबसाइट यही है जो दुनिया में कहीं भी कोने में अपना पेपर पब्लिश करता है, तो इस वेबसाइट के ऊपर पता चल जाएगा जो हमारे data science and machine learning field है इसके बारे में, राइट। तो मैं आपको फिर से बोलता हूँ, जब भी आपका प्रोजेक्ट का प्रॉब्लम रहता है तो जो भी प्रॉब्लम है उसके हिसाब से जो पेपर है यहाँ पर देखो, उसके बाद ही आप आगे बढ़ो। नहीं तो आपने क्या-क्या अलेक्सनेट के ऊपर आपने आपका मॉडल ट्रेन किया, उसके बाद आपको एक्यूरेसी मिली 85, उसने आपको डिप्लॉय किया, तो आपका कॉम्पिटिटर, आपका कॉम्पिटिटर में जो भी बंदा रहेगा वो Papers with code इस वेबसाइट को फॉलो करता है, तो वो जो भी आपका प्रॉब्लम होगा उस प्रॉब्लम को बेस्ट तरीके से वो सॉल्व करेंगे। और उसके बाद आपका जो भी प्रोजेक्ट रहेगा वो एट द एंड में जब आप उसको डिप्लॉय करेंगे तो जब भी आपका कॉम्पिटिटर आएगा तो वो आपको खा जाएगा, आपका जो भी प्रोजेक्ट रहेगा वो लॉन्च होने से पहले ही खत्म हो जाएगा, राइट। तो आपका मार्केट शेयर पूरा डाउन हो जाएगा। तो इसीलिए जब भी आप Machine Learning या Data Science फील्ड में आपका प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो तो सबसे पहले Papers with code पे जो भी लेटेस्ट पेपर है, जो भी लेटेस्ट 5 पेपर है आपके फील्ड के हिसाब से, आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से, आपके टास्क के हिसाब से, तो उसको पहले देखो भाई, उसको चेक करो और उसके बाद ही आपका प्रोजेक्ट सॉल्व करो, राइट। मैं बार-बार यही बोल रहा हूँ, नहीं तो आपका प्रोजेक्ट पानी में चला जाएगा। तो चलो यार, इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ और यहाँ पर मैं यही समझता हूँ कि आप समझ चुके हो मैं क्या बोलना चाहता हूँ, नहीं तो आपके लग जाएंगे। तो चलो यार, इस ट्यूटोरियल को यहीं पे हम एंड करते हैं, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।